भारत और इंग्लेंड के बीच खेले जा रहे टैस्ट मैच के पहले दिन टीम इंडिया ने शांदार खेल दिखाया पहले तो इंग्लेंड को मातर 112 रन पर ओल आउट कर दिया और उसके बाद रोहित शर्मा ने शांदार अर्ध शतक जड़ा और दिन का खेल खत्म होने तक भारते टीम ने तीन विकेट कोकर निन्याण वेरन बनाए और जब दूसरे दिन निन्याण वेरन से आगे मेदान पर खेलने उतरे रोहित शर्मा तो मैच के तीसरे ओवर में ही रोहित शर्मा ने धमाल मचा दिया आपको बता दे गेंद बाजी पर थे जेमस एडर्सन और सामने थे बल्ले बाज रोहित शर्मा लगने लगा कि रोहित शर्मा कुछ देर आराम से खेलेंगे लेकिन रोहित शर्मा कहां रुकने वाले थे उन्होंने तो जेमस एडर्सन के इस ओवर में चोको की बरसात कर दी पहले तो दूसरी गेंट पर शांदार चोका जड़ा उसके बाद अगली गेंट खाली छोड़ दी और फिर ओप साइड में इतना शांदार चोका जड़ा कि सब देखते रह गए जेम्स एडरसन भी रोहित का एक खुंकार रूप देखकर हैरान हो गए वो भी सोचने लगे कि रोहित शर्मा अभी तो मैदान पर बल्ले बाजी करने उतरे हैं और आते ही उन्होंने चोको की बरसात भी कर दी अब देखना होगा रोहित शर्मा इस बल्ले बाजी को कहां तक ले जाते हैं क्योंकि उन्होंने अपने इरादे साफ जाहिर कर दिये हैं कि वहें रुक कर खेलने वाले नहीं हैं आप भी अगर रोईत शर्मा के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और आपके अपने चैनल हेड्लाइन से स्पोर्ट्स को अभी सब्सक्राइब करें झाल